गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं Anoop Sihag आपके साथ एक और नए lecture के साथ आपका स्वागत है आपके YouTube channel math by Anoop Sihag में। आगे हम अपने कोर्स की स्टार्ट करें। हमारी क्लास थी प्लस टू, प्लस टू का आज हम एक और नए चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं बेटा, और जिसका हमारा lecture कौन सा है आपका फर्स्ट। आज हम differentiation करेंगे जो हमारे पास एलिमेंट के अकॉर्डिंग 7th chapter है, लेकिन उस differentiation से पहले थोड़ा सा आपको कंटिन्यूटी के बारे में बताएंगे। वैसे चैप्टर की तो शुरुआत ऐसे होनी थी, पहले सिक्स्थ होना था, फिर क्या होना था, सेवन्थ होना था, लेकिन अभी लेवल के अकॉर्डिंग आपको थोड़ी सी इसमें समझने में प्रॉब्लम होगी, इसलिए हम differentiation से क्या करेंगे, शुरुआत करेंगे हमारे lecture की। और लिमिट जो हमारी 11th क्लास में थी, लिमिट का पता होना चाहिए बेटा आपको, लिमिट होती क्या है, फिर कंटिन्यूटी आती है और फिर किसका जन्म होता है, डिफरेंशिएबिलिटी का जन्म होता है। लेकिन आज हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो डिफरेंशिएबिलिटी करेंगे। हम डिफरेंशिएबिलिटी के पर्दे के पीछे की थोड़ी सी कहानी का रिकैप पढ़ेंगे, थोड़ा सा ये पढ़ेंगे भाई कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी क्या है, लिमिट क्या है। लिमिट के बारे में हमने किस में पढ़ा था, क्लास प्लस वन में पढ़ा था। अगर मैं ये एलिमेंट के अकॉर्डिंग बात करूं तो ये चैप्टर नंबर 6 है और ये आपका कितना है, 7th है। और अगर मैं एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग बात करूं तो एनसीईआरटी में ये आपकी एक्सरसाइज बेटा 5.1 है और ये जो 7th chapter है ये 5.2 से आपका क्या होगा, स्टार्ट होगा। ठीक है, अब लेवल के अकॉर्डिंग थोड़ा सा differentiation समझना क्या हो जाएगा, इजी। जैसे हम differentiation को क्रॉस कर देंगे फिर आपके ये समझाना और भी क्या हो जाएगा, इजी हो जाएगा कि डिफरेंशिएबिलिटी और कंटिन्यूटी का मीनिंग क्या था। लेकिन इसके बगैर ये क्या नहीं करता भाई, एग्जिस्ट नहीं करता। पर्दे के पीछे की कहानी हम आपको ज़रूर बताएंगे बेटा कि कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी का मीनिंग क्या है। पहले तो थोड़ा सा आपको लिमिट के बारे में बताएं जो प्लस वन में पढ़ा था। अगर कहीं पर ऐसे होता limit x tends to one x square plus one approaches to one, approaches to one का मतलब ये होता है x की वैल्यू वन के अराउंड है, वन से थोड़ी सी छोटी भी हो सकती है, वन से थोड़ी सी बड़ी भी हो सकती है। जब हम इसमें वैल्यू रखते थे x की जगह जैसे एक रखते थे बेटा, एक प्लस एक, एक का स्क्वायर एक दो, ये वैल्यू लिमिटिंग वैल्यू आती है, अप्रोचेज वैल्यू ही आती है, क्योंकि वैल्यू अप्रोचेज है, पुट वैल्यू अप्रोचेज की गई तो रिजल्ट भी क्या बोला जाता है, अप्रोचेज ही बोला जाता है। कि लिए लिमिटिंग रिजल्ट आपका क्या होगा बेटा, टू होगा। ये प्लस वन की कहानी थी, हम डायरेक्ट पुट करते थे, वहाँ पे मेथड थे भाई, फैक्टराइजेशन का था, सब्स्टिट्यूशन का था, रैशनलाइजेशन करना पड़ता, ये प्लस वन की कहानी थी। अगर मैं अब प्लस टू की कंटिन्यूटी के बारे में बात करूँ, कंटिन्यूटी का मीनिंग क्या है, कंटिन्यूटी का मीनिंग क्या है बेटा, लगातार। जैसे हमारे पास ये x is equal to one है, इसका left hand side, left hand side plus one में लेफ्ट हैंड लिमिट लिखते थे, ठीक है, हमने आपको बताया था ये लेफ्ट हैंड साइड होगी, x approaches to one negative, और ये राइट हैंड साइड है x approaches to one positive. ये एग्जैक्ट वन पे बात है, ये वन से बड़ी वैल्यू और ये वन से क्या है, छोटी वैल्यू। लिमिट का मीनिंग कुछ भी हो सकता है। इसको लेफ्ट हैंड लिमिट बोलते हैं बेटा, और इसको क्या बोलते हैं, राइट हैंड लिमिट। जब भी कोई फंक्शन अगर उसकी वैल्यू x वन नेगेटिव पर, इससे पीछे वन पर और वन पॉजिटिव पर, बात करें लेफ्ट हैंड लिमिट फंक्शन और राइट हैंड लिमिट, जब तीनों इक्वल होते हैं तब वो प्रोसेस क्या होता है, कंटिन्यूस होता है। तब वो प्रोसेस क्या होता है, कंटिन्यूस, लगातार है। ठीक है, कंटिन्यूस के बाद एक वर्ड आता है डिफरेंशिएबिलिटी। इसका मीनिंग क्या है, कंटिन्यूटी का मीनिंग समझे आप कि कोई प्रोसेस लगातार है, ब्रेक नहीं हुआ बीच में। अगर यहाँ पर वैल्यू, इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू अलग अलग आ गई तो हम क्या कहेंगे, ये डिसकंटिन्यूस। अगर किसी में left hand limit not equal to function और ये इसके इक्वल भी आ जाए तो इस प्रोसेस को बेटा डिसकंटिन्यूस बोला जाएगा, क्योंकि ये कंटिन्यूस नहीं है। कंटिन्यूस प्रोसेस कब बोला जाएगा, पास्ट, इसको बोलेंगे past present future. Past present future तीनों जगह उसकी वैल्यू एग्जिस्ट करती है, तभी तो प्रोसेस क्या आपका कंटिन्यूस है, लगातार है। इस कंटिन्यूटी के बाद डिफरेंशिएबिलिटी एक वर्ड आता है। डिफरेंशिएबिलिटी का नॉर्मल भाषा में जो मीनिंग है बेटा वो है चेंज, डिफरेंस। जैसे इसका यहाँ से क्लियर हो ना, डिफर, डिफर का मतलब डिफरेंस, और डिफरेंस को हम समझेंगे चेंज। अगर कोई प्रोसेस कंटिन्यूस है तो उसमें कोई ना कोई चेंज आ सकता है। अगर कोई प्रोसेस क्या है बेटा, कंटिन्यूस है, तो उसमें कोई ना कोई क्या आएगा, चेंज आएगा, और उस चेंज को, उस डिफरेंस को हम यहाँ पर क्या पढ़ते हैं, डिफरेंशिएबिलिटी। क्या पढ़ते हैं, डिफरेंशिएबिलिटी। ठीक है, तो कंटिन्यूटी समझ में आ गया। बस थोड़ा सा बताया हम आप, हमने आपको कि left hand limit function right hand limit equal है तो कंटिन्यूस होता है। अगर इसमें ये इक्वल नहीं होता तो क्या हो जाता है बेटा, डिसकंटिन्यूस। जो प्रोसेस डिसकंटिन्यूस हो गया उसमें चेंज कैसे मेजर करेंगे, हम चेंज नहीं कर सकते। जैसे मैं आपके सामने एक एग्जांपल लेता हूँ। जैसे ये कोई खेत है, इस खेत में पानी आ रहा है, ठीक है, एक पाइप से पानी आ रहा है, नाली से पानी आ रहा है, इस खेत में सारा फिलअप हो जाता है ये, ठीक है। ये प्रोसेस आपका क्या है बेटा, लगातार है, कंटिन्यूस है। यहाँ से पानी आया, पूरा फिलअप हो गया, लगातार पानी आ रहा, पूरा फिलअप हो गया। मान लो ये थर्टी मिनट में कंप्लीट हो जाता है, ठीक है।
कोई जगह है तीस मिनट में पूरी भर जाती है। अगली बार क्या हुआ, जो नाली थी उस नाली में पानी थोड़ा सा और इंक्रीज होके आ गया, यहाँ पे कुछ लेवल था उसका, अगली बार लेवल और इंक्रीज हो गया। तो इस बार हम ये पता कर पाते कि कितना चेंज आया, कि कितनी मिनट बचेंगी। अगर पानी पिछली बार से खेत में इस बार थोड़ा सा ज़्यादा आएगा तो हम ये नहीं पता कर लेंगे कुछ मिनट तो बचेगी। तो वो क्या मेजर कर रहे हैं हम, जो कुछ मिनट बचेगी उसको हम क्या कहते हैं, चेंज क्या हुआ। ये प्रोसेस कब, जब ये लगातार, बाई चांस अगर ये नाली यहाँ से ब्रेक हो गई और पानी की लीकेज यहाँ पे भी हो गई और जो इस खेत में कोई टुकड़ा बच भी गया, तो हम ये नहीं मेजर कर पाते, ये नहीं बता पाते कि कितना तो पानी बचना था, कितना टाइम बचना था, क्योंकि ये प्रोसेस बीच में क्या हो गया बेटा, ब्रेक हो गया। जो प्रोसेस बीच में ब्रेक हो जाता है, डिसकंटिन्यूस हो जाता है, हम चेंज मेजर नहीं कर सकते। और चेंज मेजर को मैथ क्या कहता है बेटा, डिफरेंशिएशन। क्या कहता है उसको, differentiation और डिफरेंशिएबिलिटी कुछ भी कह सकते हैं, ठीक है। डेरिवेटिव भी कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में, आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा प्लस वन में इंटीग्रेशन एंड डेरिवेटिव। तो differentiation की वर्डिंग समझ में आई। Differentiation होता है सारे का सारा किसके ऊपर बेटा, चेंज के ऊपर। किसके ऊपर होता है, चेंज के ऊपर। जैसे rate of change of displacement with respect to time, जो ये डी बाई डी टी है ना, ये ये सिंबल किसका है बेटा, डेरिवेटिव का है। किसका सिंबल है ये, डेरिवेटिव का है या डिफरेंशिएबिलिटी का। एक्स हम किसी डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस के लिए लेते थे, rate of change of displacement with respect to time, change ही देखा, उस चेंज को नाम फिर क्या बन जाता था बेटा, आगे वेलोसिटी बन जाता था। अगर हम फिजिक्स की बात करें, जिसके पास आर्ट है तो ये only rate of change of displacement with respect to time, इस चेंज को ही क्या कहते हैं हमें, डेरिवेटिव कहते हैं। कंटिन्यूटी समझ में आया, कोई प्रोसेस लगातार होता है उसमें कोई चेंजेस आ सकते हैं, उन चेंजेस को हम मेजर करेंगे, उनको हम क्या कहते हैं, differentiation. यहाँ नाम से ही क्लियर है, डिफरेंस, किसी चीज़ में डिफर आना, फ़र्क आना, चेंजेस आना। मैथ तो उसको differentiation कहता है, लेकिन हमने अपने दिमाग में क्या रखना है, differentiation का मीनिंग क्या है बेटा, चेंज, बदलाव। और बदलाव कब देखा जा सकता है, अगर कोई प्रोसेस लगातार है तभी क्या देखा जा सकता है, बदलाव। जैसे हम एक लड़के की बात करें, अगर कोई लड़का किसी क्लास में लगातार आ रहा है, ठीक है, लगातार आ रहा है ये क्लास में, एक वीक लगातार आया, फिर अगले वीक हम इसमें कुछ चेंज मेजर कर सकते हैं। लगातार है तो चेंज मेजर कर सकते हैं। कोई बच्चा एक दिन आया, दो दिन नहीं आया, एक दिन आया, दो दिन नहीं आया, क्या हम चेंज मेजर कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। क्यों? वो डिसकंटिन्यूस प्रोसेस है। जो प्रोसेस डिसकंटिन्यूस होता है उसका differentiation नहीं कर सकते, और जो प्रोसेस बेटा कंटिन्यूस होता है जो प्रोसेस क्या होता है कंटिन्यूस, उसका क्या कर सकते हैं, डिफरेंशिएशन। लेकिन इस चैप्टर में बेटा जितने भी क्वेश्चन आएंगे हमारे पास वो ऐसे क्वेश्चन होंगे जो क्या होते हैं, कंटिन्यूस। और आपसे ये पूछा ही नहीं जाएगा कंटिन्यूस है या नहीं, बस आपसे सीधा क्या पूछा जाएगा, डिफरेंशिएशन। डायरेक्ट क्या पूछा जाएगा बेटा आपसे, चेंज। लेकिन ये चैप्टर आपके पास अलग है, हम आपसे क्षमा चाहेंगे, आपका इसके बाद में ये चैप्टर करवाएंगे तो इसको समझने में और भी आसानी हो जाएगी। अगर मैं स्टार्टिंग में ये करवाने लग जाऊं तो आप बीच में बोर भी हो जाओगे भाई, क्योंकि करवाना तो यही था, लेकिन ये दोनों एक दूसरे के साथ कोरिलेट है, लेकिन इसकी वजह से इस चैप्टर में कोई अड़चन नहीं आएगी, कोई दिक्कत नहीं आती। ये अपने कंसेप्ट के ऊपर चलता है, फिर ये अपने कंसेप्ट के ऊपर चलता, लेकिन इसके दिमाग में ये बात बैठी रहती है कंटिन्यूस होते हैं, वही क्वेश्चन आपके पास आ रहे हैं, तभी हम क्या कर रहे हैं, उसका डिफरेंशिएशन कर रहे हैं। ठीक है, तो आज हम किस चैप्टर की शुरुआत करेंगे बेटा, डिफरेंशिएशन की शुरुआत करेंगे। किसकी शुरुआत करेंगे, डिफरेंशिएशन की। और जो हमने डेरिवेटिव प्लस वन में पढ़ा कुछ उन बातों का जिक्र करेंगे। ठीक है, क्वेश्चनिंग थोड़े बहुत करेंगे। एनसीईआरटी में तो डेरिवेटिव का थोड़ा सा पोर्शन बनेगा, लेकिन बेटा आपका एलिमेंट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा जो एक्सरसाइज है वो क्या है, ज़्यादा है, लेकिन कवर अप हम दोनों धीरे धीरे कर लेंगे। डिफरेंशिएशन की बात करें, डेरिवेटिव की बात करें, आपको छह डेरिवेटिव तो याद होंगे बेटा। ये सिंबल है ना जो डी बाई डी एक्स, ये किसका सिंबल है, d by d x differentiation, change का, किसी भी चीज़ में चेंज मेजर करना हो, क्योंकि अगर मैं वन की बात करूं तो वहाँ पर ऐसे होता था d x by d t, rate of change of displacement with respect to time, लेकिन यहाँ पे हम चेंजेस क्या पढ़ेंगे, d y by d x, d y by d x पढ़ेंगे, क्योंकि हमारे पास जितनी भी इक्वेशन होगी बेटा वो किस वेरिएबल में शो होती है, एक्स के वेरिएबल में। अगर कहीं पर इक्वेशन बेटा ऐसे आ जाती है y is equal to t square plus two t, तब हम डेरिवेटिव कैसे करेंगे, चेंज कैसे देखेंगे, dy का change with respect to t, तब उसको क्या बोला जाएगा, dy by d t. अगर कहीं पर x is equal to z square plus z plus three है तो हम इसका चेंज बेटा कैसे देखेंगे, dx by d z। जो भी फंक्शन है जिस वेरिएबल के इक्वल में दे रखा है उसी के रिस्पेक्ट में क्या कर देंगे बेटा, डेरिवेटिव हम कर देंगे। तो अब छोटी छोटी बातों का, छोटी छोटी इक्वेशन है उनका डेरिवेटिव देखें बेटा क्या आएगा आपके पास। जैसे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, एक तो आपने उनका डेरिवेटिव याद रखना सबका, एक x का डेरिवेटिव याद रखना है, थोड़ा सा प्लस वन का हम डिवाइड रूल मल्टीप्लाई रूल उनके बारे में पढ़ेंगे। जैसे अगर मैं बात करूं x का डेरिवेटिव, x का डेरिवेटिव बेटा आपको पढ़ पता हुआ डायरेक्ट क्या बोलते थे, वन। कैसे आया? एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव कैसे बोलते थे? टू एक्स प्लस वन की बात कर रहा हूं मैं। लेकिन देखो d बाई डी एक्स, अगर आपके पास कोई question y is equal to x दिया है, क्या दिया बेटा? Y is equal to x, तब हम इसका जब डेरिवेटिव देखेंगे, y की जगह इसकी वैल्यू पुट करेंगे और y की वैल्यू क्या है? X है, तो dx by D x मिलकर वो रिजल्ट क्या हो जाता है? वन। इसलिए बेटा x का डेरिवेटिव क्या हो जाता है आपके पास? वन। अगर मैं एक्स स्क्वायर की बात करूं, किसकी बात करूं? एक्स स्क्वायर की, तो एक्स स्क्वायर में डेरिवेटिव इसका करना बेटा, हमें डेरिवेटिव ओनली एक्स का पता है। इस पावर के नीचे वाली टर्म का हम डेरिवेटिव कैसे करते थे? पावर आगे और पावर में से क्या करते थे? एक कम, और पावर के जो नीचे टर्म है बेटा उसका क्या करते हैं फिर डेरिवेटिव एक्स। ऐसे सिंपल सिंपल क्वेश्चन हमने किस में किए थे? प्लस वन में किए थे। तो आज हम कुछ बातें पढ़ेंगे, एक तो वो बातें आपको याद होनी चाहिए बेटा, ट्रिग्नोमेट्रिक के कुछ टर्म है डायरेक्ट जिनका डेरिवेटिव हम क्या रखेंगे, याद रखेंगे, ठीक है। डिफ्रेंशिएशन के बाद हम आपको कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी करवाएंगे, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट तो है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपने कंटिन्यूटी नहीं की तो डिफ्रेंशिएशन नहीं आएगा, वो आ सकता है क्योंकि उसके कंसेप्ट बेटा क्या है, अलग चलते हैं। क्योंकि हम धीरे धीरे जैसे टू में थोड़ा सा लेवल इंक्रीज हो जाएगा, फिर उन बातों को समझना क्या हो जाएगा आपके लिए ईजी हो जाएगा। इसलिए हम चैप्टर कौन सा उठाए बेटा, डिफ्रेंशिएशन, ठीक है। माइंड में ये बात ज़रूर रखना कि डिफ्रेंशिएशन क्यों कर रहे हैं। अब आप बच्चों ने क्या बात याद रखनी है, कोई भी फंक्शन हो, कैसा ही फंक्शन हो, अगर उसके ऊपर पावर है तो सबसे पहले पावर ब्रेक की जाती है। पावर के लिए आपने याद रखना बेटा, पावर आगे, पावर में से एक कम, पावर आगे, पावर में से एक कम, पावर के नीचे वाली टर्म का हम क्या करेंगे बेटा, डेरिवेटिव। एक तो ये याद रखना है, अगर आपने किसी भी कोई भी फंक्शन है, कोई भी फंक्शन है, अगर उसके ऊपर पावर है तो उसमें ये रूल चलेगा, पावर आगे, पावर में से एक कम करना है, इनटू में, फिर इनटू में जो पावर के नीचे फंक्शन था उसका आपने क्या करना है, डेरिवेटिव। ये कोई भी हो सकता है, ये बारह या तेरह प्रकार की टर्म में होती है, उनमें से कोई ना कोई एक होगा, चाहे तो ट्रिग्नोमेट्रिक है और चाहे आपकी इनवर्स की है, एक कांस्टेंट और एक एक्स, बस ये टर्म होती है। इन्हीं के अनुसार आपने क्या करना बेटा, डेरिवेटिव करना। बाकी टर्म और आएंगी आपके पास, वन में नहीं थी, लॉगरिथमिक आ जाएगा, एक्सपोनेंशियल आ जाएगा, एक ही पावर एक्स आ जाएगी। किसी भी फंक्शन का डेरिवेटिव करना है तो ये मंत्र याद रखना आपने, पावर आगे रट लेना बिल्कुल इसको, पावर आगे, पावर में से एक कम, पावर के नीचे वाली टर्म का डेरिवेटिव, पावर आगे, पावर में से एक कम, पावर के नीचे वाले टर्म का डेरिवेटिव। ठीक है, तो हमारे पास बेटा ये किसका है, डेरिवेटिव का फंक्शन। एक है u into we rule. अगर आपके पास दो टर्म मल्टीप्लाई में है, हम दोनों में चेंजेस एक साथ नहीं देख सकते, तो उसका चेंजेस का जो रूल है, डेरिवेटिव का रूल है, वो ये कहता है एक टर्म सेम रखेंगे, दूसरी का हम डेरिवेटिव करेंगे, प्लस एक बार दूसरा फंक्शन सेम रखेंगे और u का हम क्या करेंगे, डेरिवेटिव। इन दोनों में से बेटा आप किसी का डेरिवेटिव कर सकते हैं, ये भी रूल ठीक है। और अगर कोई ऐसे रखता है v d u by d x plus u d v by d x, दोनों ही रिजल्ट आपके सही है। आप किसी का पहले कर सकते हो मल्टीप्लाई में। ठीक है, एक पावर का रूल, एक मल्टीप्लाई का रूल और एक किसका रूल याद रखना बेटा आपने, डिवाइड का रूल। किसका रूल याद रखना है, डिवाइड का। U by we, अगर दो टर्म है और आप उसका क्या कर रहे हो बेटा, डेरिवेटिव, तो आप बच्चों ने उसका रूल याद रखना, इसका रिजल्ट याद रखना है। नीचे वाली टर्म का होल स्क्वायर, नीचे वाली टर्म ऊपर सेम लिखेंगे और ऊपर वाली टर्म का क्या करेंगे, डेरिवेटिव, माइनस ऊपर वाली टर्म सेम और नीचे वाली टर्म का क्या आएगा आपका डेरिवेटिव। ये हमारे पास कौन सा रूल है बेटा, u by we. ये आया कहाँ से, अब देखिए इसका मल्टीप्लाई रूल से ही ये बना है हमारे पास। जो मल्टीप्लाई का रूल है उसी से आपका डिवाइड रूल की फॉर्मेशन हो जाती है। तो देखिए रूल कैसे, ये कैसे आया ये फार्मूला। अगर मैं इस u by we को, u by we को ऐसे बोल दें u into में v की पावर माइनस वन, तो दोनों टर्म किस में आ गई बेटा, मल्टीप्लाई में आ गई। और मल्टीप्लाई का रूल क्या कहता है, एक टर्म सेम और एक टर्म का डेरिवेटिव प्लस v की पावर माइनस वन सेम और u का क्या करेंगे हम, डेरिवेटिव। ठीक है, तो देखें पावर, जब भी पावर मिले बेटा, पावर आगे, पावर में से एक कम, माइनस के दो जाएगा, पावर आगे, पावर में से एक कम, पावर के नीचे वाली टर्म का डेरिवेटिव प्लस, ठीक है, पावर के नीचे v था, v का डेरिवेटिव क्या बोला जाएगा, dv by d x. V की पावर माइनस वन, इसको वन बाई we कह दें, और u का डेरिवेटिव बस ऐसे ही लिखा जाएगा d u by d x. ये पावर माइनस के वन होगी बेटा, देखो माइनस वन और माइनस वन कितना हो गया, माइनस टू, we का स्क्वायर हो गया, u by क्या हो गया आपके पास, v square d v by d x.
plus one by v और d u by d x. ये पूरी अपने आप में एक टर्म है, ये इसके साथ रहेगी, ठीक है बेटा। V और we square का एलसीएम लेते हैं हम, we square आ गया एलसीएम, तो माइनस का u बचा और यहाँ पर डी वी बाई क्या बचा, डी एक्स बचा। एक v से एक v गया, v बचा और डी यू बाई क्या बचा बेटा, डी एक्स बचा। तो v d u by d x minus का u d v by d x v square. ये हमारे पास जब भी कोई दो टर्म डिवाइड में होगी तो ये रिजल्ट हम क्या रखेंगे बेटा, याद रखेंगे, u by we, ठीक है। और नॉर्मल अब हम इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि अपना देसी तरीका बनाकर u by we है, जैसे दो दोस्त हैं, ठीक है। ये अब आपने ऐसे समझना, v इसको बोलने आया, ये कहीं पर रहता है, ये कहीं बाहर रहता है इसका u दोस्त, और इससे मिलने कौन आया है, v आया है। नीचे से इस v ने अपने फ्रेंड u को आवाज़ लगाई। कई दिन के बाद अगर कोई दोस्त मिलता तो खुश तो हो जाता है, लेकिन कई बार बेटा वो दुखी भी हो जाता है। अगर उसके वो पैसे मांग रहा हुआ तो वो क्या हो गया, दुखी हो गया, ठीक है ना। कई दिनों के बाद ये मिलने के लिए आया, इसको देखकर खुश हो गया। खुश होने का मतलब आपने समझना, इसका आदर सत्कार करा भाई, इसका ओहदा बढ़ा दिया, इसकी पावर बढ़ा दी, ठीक है। अब ये नीचे थोड़े ही खड़ा रहेगा, इसको क्या बोलेगा, ऊपर लेके आएगा, कुछ चाय पानी की व्यवस्था करेगा। वी को ऊपर बुला लिया, और यहाँ पर काम करने का मतलब बेटा, हम काम करने का जो मतलब है वो क्या समझेंगे, डेरिवेटिव। We को ऊपर बुला लिया, आ जाओ भाई चाय पानी की व्यवस्था करते हैं। व्यवस्था कौन करेगा, किससे मिलने आया, यू से, तो काम कौन करेगा यहाँ पे, यू। अब उन्होंने चाय पानी पी ली। चाय पानी पीने के बाद अगर हम किसी आए हुए मेहमान से ये कहें अब ये बर्तन उठा लो भैया, बर्तन आपने साफ करने हैं, कोई मेहमान मिलने आया, कोई फ्रेंड मिलने आया, और हम उसको ये कह रहे हैं अब आप ये बर्तन उठा के साफ कर दो, क्या ये बात सही है बेटा? ये बात क्या है, गलत है। ये बात क्या है आपकी, गलत है। और गलत बात क्या है, वो यू तो गया बैठ, वो खुद तो गया बैठ, और काम करने के लिए किसको कह रहा है, वी को, तो क्या हो गया आपका डीवी। तो हम डिवाइड रूल को बेटा ऐसे भी याद रख सकते हैं कि नीचे वाला आया खुश हो गया, देखकर स्क्वेयर हो गया, ऊपर बुला के ले गए, ऊपर वाला काम करेगा, माइनस ऊपर वाला बैठेगा और नीचे वाले से क्या करवाएगा, काम। ये भी डिवाइड रूल को क्या कर सकते हैं, समझ सकते हैं। और मल्टीप्लाई रूल को समझना है, एक साइकिल पे दो है, दो फ्रेंड है जैसे, ठीक है बेटा, साइकिल ऐसी है भाई, दो ही बैठ सकते हैं, कोई फिल्मों वाली बातें मत कर लेना कि दोनों चला सकते हैं।
ठीक है, ये लो भाई सारी व्यवस्था कर दी। ये साइकिल है, दो फ्रेंड है, एक यू और वी, इकट्ठे बात है, कहीं इन्होंने जाना है दोनों ने मिलकर। अब मल्टीप्लाई रूल को भी समझना कैसे समझ सकते, दोनों एक साथ साइकिल तो चला नहीं सकते, और आजकल ऐसा तो है नहीं भाई एक फ्रेंड साइकिल पे ले भी जाए और वापस ले भी आए। तो ऐसा करते वो आधी दूर तो एक लेके जाता है और आधे रास्ते पे दूसरा लेके जाता है। एक बार क्या हुआ, यू और वी दो थे, अगर यू यहाँ बैठ गया चलाने के लिए तो वी अपने आप बैठा रहेगा भाई, यू चला रहा है तो वी बैठा रहेगा, यू चला रहा है तो वी बैठा रहेगा, और वी चला रहा है तो एक बार फिर दूसरी स्टेज ऐसे हो सकती है, वी साइकिल चलाएगा और यू बैठेगा। और मैंने बताया काम करने का मतलब क्या है बेटा, डेरिवेटिव। काम करने का मतलब क्या है, डेरिवेटिव। यू साइकिल चला रहा है, वी बैठ रहा है, साइकिल चलाने का मतलब डेरिवेटिव। यू का हम डेरिवेटिव करेंगे, वी ऐसे का ऐसा रखेंगे, ठीक है, प्लस अब यू तो बैठ जाएगा और वी क्या करेगा काम, उसका क्या करेंगे बेटा, डेरिवेटिव। जब दो फ्रेंड है, यू ऐसे का ऐसे, वी का डेरिवेटिव, मतलब मल्टीप्लाई रूल के अकॉर्डिंग दोनों में से साइकिल तो एक समय में एक ही चला सकता है, लेकिन आधे रास्ते एक चलाएगा और आधे रास्ते एक चलाएगा। वी ने बैठ गया, यू साइकिल चला रहा है, प्लस यू ऐसे ही बैठ गया और वी क्या चला रहा है, साइकिल। अब ऐसा तो नहीं है कि वी ही जरूरी थोड़े, यू ही जरूरी थोड़े कि पहले साइकिल चलाए, वी चलाएगा तो उसके अकॉर्डिंग भी और इसके अकॉर्डिंग भी दोनों का रिजल्ट क्या रहेगा आपका, सेम। अगर ऐसा होता है स्टार्टिंग में वी साइकिल चलाता है और यू बैठता है, और फिर क्या होता है, यू बैठता और वी बैठता, तब भी तो उनका रास्ता पे जहाँ पर उन्होंने जाना वहाँ पर पहुँच सकते हैं। कोई इनमें से पहले चलाए तभी उन वहाँ पर पहुँचा जा सकता है। तो मैं यही कह रहा हूँ, दोनों में से कोई भी रूल अप्लाई कर सकते हो मल्टीप्लाई का, दोनों का रिजल्ट क्या रहता है सेम। एक डिवाइड रूल है और एक पावर रूल है। सबसे पहले ये रूल अप्लाई किया जाता है। अगर किसी फंक्शन के ऊपर पावर बैठी है तो पावर का मंत्र याद रख लेना बेटा, इसका स्मरण करना आपने। आज आपको एक नामकरण दे दिया कि आपने मंत्र याद रखना, पावर आगे, पावर में से एक कम, पावर के नीचे वाली टर्म का डेरिवेटिव, सबसे ज़्यादा ये काम आएगा। मल्टीप्लाई रूल, जब दो टर्म मल्टीप्लाई में दिखे तो मल्टीप्लाई रूल लगाना, चाहे वो कहीं पर भी डेरिवेटिव को मिले, डेरिवेटिव को दो टर्म मल्टीप्लाई में मिलेगी तो मल्टीप्लाई रूल लगाएगा और डिवाइड में मिलेगी तो डिवाइड रूल लगाएगा। तीन ये बातें हैं और बाकी टर्म याद रखनी आपने किस किस का क्या क्या डेरिवेटिव होता है, किस किस टर्म का क्या क्या डेरिवेटिव होता है। आज हम थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म के बारे में पढ़ेंगे भी किस किस का डेरिवेटिव क्या है। जैसे अगर हम बात करें साइन का डेरिवेटिव क्या है, कोस का क्या है, सीकेंट का क्या है, इनका डेरिवेटिव याद रखेंगे, ठीक है। और कल से बेटा हम इसके क्वेश्चनिंग क्या कर देंगे, स्टार्ट कर देंगे।
डेरिवेटिव का मतलब चेंज, चेंज किसी में कब देखेंगे? जब वो प्रोसेस लगातार होगा। प्रोसेस लगातार होना कौन बताता है? कंटिन्यूटी। लेकिन हमें जो क्वेश्चन मिले हैं वो डायरेक्ट किसके लिए मिले हैं? अब डिफरेंशिएशन के लिए मिले हैं। तो अब साइन एक्स का डेरिवेटिव, डेरिवेटिव बेटा किसका? साइन एक्स का। डेरिवेटिव किसका? कोस एक्स का। और डेरिवेटिव आपका सीकेंट एक्स का। ठीक है, इन तीन का डेरिवेटिव करते हैं। साइन एक्स का डेरिवेटिव जब आप फर्स्ट प्रिंसिपल से इसका चेंज देखोगे तो आपको फर्स्ट प्रिंसिपल से साइन एक्स का डेरिवेटिव बेटा क्या मिला था? कोस एक्स। और इनटू में डेरिवेटिव किसका करेंगे हम? एंगल्स। जो भी ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म है उसके एंगल का क्या करते हैं? डेरिवेटिव करते हैं। साइन एक्स का डेरिवेटिव कोस एक्स इनटू में एंगल्स का डेरिवेटिव, चाहे इसका एंगल कोई भी हो, इनटू में क्या लिखेंगे बेटा? उसका डेरिवेटिव लिखेंगे। कोस एक्स का डेरिवेटिव माइनस के साइन एक्स और इनटू में डेरिवेटिव बेटा किसका? एंगल का। सीकेंट एक्स, दो के तो सेम है, साइन का कोस, कोस का साइन। सीकेंट एक्स का और कोसिकेंट एक्स या टेन एक्स का, इसकी बात करें बेटा, टेन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है? देखो सीकेंट एक्स का डेरिवेटिव आपके पास क्या होगा? सीकेंट एक्स, याद रखना आपने, सीकेंट, सीकेंट दो आवाज बना लेनी, सीकेंट, एक सीकेंट की दो आवाज बना लेनी यहाँ पे, सीकेंट, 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 माइंड में ये सेट कर लेंगे। सीकेंट का डेरिवेटिव इसी की सेंस, जो आवाज को अगर हम ब्रेक करेंगे, सीकेंट, एक सीकेंट के नाम से निकली आवाज और एक किसके नाम से निकली? टेन के नाम, और इनटू में एंगल का डेरिवेटिव। और एंगल बेटा ऐसा नहीं करना आपने, एक बार सोचो इसका, एक बार आपने इस वाले एंगल का डेरिवेटिव करना है, यहां पर इनटू में क्या चला जाएगा? इसके एंगल का डेरिवेटिव। टेन एक्स का अगर मैं बात करूं, इसी सेंस, यही सेंस हमारे काम आएगी। हमने सीकेंट का नाम सीकेंट बोला था, अगर मैं सीकेंट की बात करूं तो सीकेंट टेन आएगा, और इसी नाम में से अगर मैं टेन को छुपा लूं तो कितने सीकेंट नजर आए? दो सीकेंट नजर आए। तो टेन एक्स का जब डेरिवेटिव करेंगे तो कितने सीकेंट नजर आएंगे बेटा आपको? दो। टेन एक्स का डेरिवेटिव करेंगे तो सीकेंट स्क्वायर एक्स। इसी आवाज से हम दोनों का आंसर क्या रख लेंगे? याद। सीकेंट, सीकेंट की आवाज, सीकेंट, टेन, टेन अकेला तो सीकेंट कितने रह गए आपके पास? दो, और इनटू में डेरिवेटिव किसका बेटा? एंगल का। हर जगह एंगल का डेरिवेटिव आएगा। और एंगल कौन सा? इस फंक्शन का। कई बार ये सोचते हैं स्क्वायर आ गया इसका दो बार करना, इसका नहीं करना बेटा, आपने इसके एंगल का करो तो वही आपके पास इनटू में क्या चलेगा? एंगल्स का डेरिवेटिव। अगर मैं डेरिवेटिव बात करता हूँ कोसिकेंट एक्स की, कोसिकेंट एक्स, इसमें भी सेंस ऐसे बनानी, कोसिकेंट का नाम कोसिकोट बनाना आपने बेटा, ठीक है, कोसिकोट, कोसिकेंट, कोसिकेंट, कोसिकेंट है ना, उस कोसिकेंट को कैसे सेंस देनी, कोसिकोट, कोसिकोट। तो कोसिकेंट एक्स का नाम कोसी और कोट, तो कोसिकेंट एक्स का डेरिवेटिव बेटा कोसिकेंट एक्स कोट एक्स, और इनटू में डेरिवेटिव किसका, एंगल का, किसका डेरिवेटिव, एंगल का, ठीक है। कोसिकोट, कोसिकोट, कोसिकेंट एक्स का नाम क्या है याद रखना डेरिवेटिव में, कोसिकोट, कोसिकोट, कोसिकोट। तो cosecant x into cot x. और जिसका भी नाम बेटा सी से स्टार्ट होता है ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म में, उनके खानदान में ये बीमारी है, उनका डेरिवेटिव किसका आएगा, माइनस का। और अब एक कोट एक्स रह गया, जैसी सेंस हमने टेन एक्स के लिए बनाई थी वैसी ही इसके लिए। अगर कोसिकेंट एक्स का नाम कोसिकोट है तो अब कोट एक्स अकेला रह गया, तो कितने कोसिकेंट बच गए बेटा, दो। कोट एक्स का डेरिवेटिव माइनस के कोसिकेंट स्क्वायर एक्स इनटू में एंगल का डेरिवेटिव, किसी भी एंगल का डेरिवेटिव, ठीक है। हमारे पास छह ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म है, ये छह के छह फार्मूले बेटा आपको याद होने चाहिए, किस टर्म का क्या होता है, इनटू में क्या करेंगे हम, एंगल का डेरिवेटिव करेंगे। पावर का रूल, पावर आगे, पावर में से एक कम, पावर के नीचे वाली टर्म का डेरिवेटिव, मल्टीप्लाई रूल और डिवाइड रूल, ये रूल आपके याद होने चाहिए। इन टर्म का आपको क्या आना चाहिए, डेरिवेटिव आना चाहिए। और एक बेटा आपको डेरिवेटिव क्या पता होना चाहिए, एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है सबको ही पता है, इसका डेरिवेटिव क्या हो जाता है वन, क्योंकि dx से पूरा dx क्या हो जाता है कैंसल। और किसी भी कांस्टेंट की बात करूं मैं, कांस्टेंट का डेरिवेटिव बेटा क्या हो जाएगा जीरो, क्योंकि कोई टर्म अगर आपके पास कांस्टेंट है, अगर यहाँ पे मैंने x लिख दे जाए, x को कोई x की वैल्यू दो समझेगा, कोई चार समझेगा, कोई पाँच समझेगा, ये तो क्या है वेरिएबल। अगर मैंने आपको यहाँ पे दो लिख दिया बेटा, तो किसी से पूछ लेना इसकी वैल्यू क्या फिक्स होगी, कांस्टेंट होगी, इसकी बात पे कोई चेंज नहीं आएगा। आपने लिख दिया, आपकी आने वाली जनरेशन भी इसको दो ही पड़ेगी। किसी फॉरेन कंट्री में ले जाओ तब भी क्या बोलेंगे, इसको दो बोलेंगे। जो समय के अनुसार और प्लेस के अनुसार चेंज ना हो उसको क्या बोलते हैं हम, कांस्टेंट बोलते हैं। तो ये कांस्टेंट बेटा टू है, और कांस्टेंट में कोई बदलाव बताओ, कांस्टेंट में कोई बदलाव नहीं आएगा। और बदलाव का ही नाम मैथ क्या कहता है, डेरिवेटिव। चेंज को ही मैथ क्या कहता है, डेरिवेटिव। तो दो में जब हम पूछेंगे मैथ से बदलाव, डेरिवेटिव पूछेंगे इसका, तो ये कहेगा जीरो।
तो constant का डेरिवेटिव बेटा क्या हो जाएगा, जीरो, एक्स का डेरिवेटिव वन, छः ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म ये है। हम सिलेबस की शुरुआत कल से करेंगे, आज आपने इन छोटी छोटी बेसिक बातों का ध्यान रखना। एक्स स्क्वायर एक्स क्यूब इनका बना लेना है, एक रूट वाला फंक्शन बना लेंगे स्पेशल कल के लिए। तो आज आपने थोड़ा सा ये करना, और लीनियर प्रोग्रामिंग में अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है बेटा वो प्रॉब्लम भेज देना, उसका सॉल्यूशन हम व्हाट्सएप पे भेजते रहेंगे, ठीक है। धीरे धीरे चलेंगे, दो दो चार चार क्वेश्चन करेंगे, हमारा सिलेबस धीरे धीरे चलने लग जाएगा, ठीक है। तो हम जो शुरुआत करेंगे 7 चैप्टर ही करेंगे, और आप बच्चों को भाई जो आपके साथ वाले बच्चे जो पीछे रहे हुए हैं तो आप उनको बोल सकते हैं कि डेरिवेटिव की स्टार्टिंग कर सकते हैं। डेरिवेटिव का इंपॉर्टेंट चैप्टर है बेटा। डेरिवेटिव अगर आपको समझ में आता है तो डेरिवेटिव के ऊपर कौन डिपेंड करता है, इंटीग्रेशन। क्या डिपेंड करता है डेरिवेटिव के ऊपर, इंटीग्रेशन। सारे का सारा इंटीग्रेशन डेरिवेटिव की बुनियादी के ऊपर चलता है। और ठीक है, हमारा ये फाइनल पेपर में भी छः नंबर का काम यहाँ से आता है। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव भी तभी समझ में आएगा और कंटिन्यूटी भी आपके तभी समझ में आ जाएगी। कंटिन्यूटी इसके बाद समझना और भी ईजी हो जाएगा, ठीक है, उसमें दिक्कत आपको नहीं होगी, क्योंकि एक बार डेरिवेटिव में से निकलेंगे, डेरिवेटिव डेरिवेटिव पढ़ेंगे, कंटिन्यूटी की सारी परिभाषा में वहाँ पे समझ में आने लग जाएगी। तो आशा करते हैं आप अपने साथ वाले बच्चों को, जो बच्चे आपके साथ थे पीछे हैं कोई सिलेबस में, तो उनको भी बोलिए कि डेरिवेटिव करे। जो बच्चा आपके स्कूल का था जिसने वो पिछले चैप्टर नहीं किए तो यहाँ से भी शुरुआत कर सकता है, क्योंकि इसका थर्ड फोर्थ फिफ्थ मतलब जो मैट्रिक्स का प्रोसेस है उसके साथ कोई लेना देना नहीं है, ये अपने आप में क्या है उनसे यूनिक है, अलग है, तो यहाँ से भी हम शुरुआत कर सकते हैं। और जो बच्चा आपका भाई जानकार है अभी भी पीछे है, जून की छुट्टियाँ हो गई है, स्कूल के जो ऐप थे वहाँ पे वीडियो आनी बंद हो गई बेटा, तो जो बच्चे हैं यहाँ से जुड़कर अपना सिलेबस वो भी आगे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना बेटा, शेयर कर देना। जिस बच्चे के पास ये आज पहली बार पहुँची तो वो इसको क्या कर देना, सब्सक्राइब कर देना। आप बच्चों ने जो पूरा लेक्चर सुना उसके लिए बेटा आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ओके बेटा।